कंसीव करने के तीन से चार दिन बाद ही दिखते हैं प्रेगनेंसी के ये लक्षण और पीर ही कंफर्म हो जाती है प्रेगनेंसी। एक, पीरियड्स मिस होना। यदि आप कंसीव करने की कोशिश कर रही हैं और उस दौरान आपके पीरियड्स मिस हो जाते हैं तो आप प्रेग्नेंट हो सकती हैं। डॉक्टर के अनुसार भी आपके पीरियड्स का मिस होना प्रेगनेंसी का प्रारंभिक लक्षण माना जाता है। किंतु कभी-कभी अन्य स्वास्थ्य समस्याओं के कारण भी आपके पीरियड्स मिस हो सकते हैं। आथ पीरियड्स मिस होने पर प्रारंभिक प्रेगनेंसी टेस्ट करें या अपने डॉक्टर से तुरंत सलाह लें। दो, जी मिचलाना और चक्कर आना। कुछ महिलाओं को गर्भधारण के तुरंत बाद जी मिचलाने और चक्कर आने की समस्या महसूस हो सकती है, किंतु आवश्यक नहीं कि यह समस्या सभी महिलाओं को हो। वैसे तो इस समस्या के होने का कोई स्पष्ट कारण नहीं होता। यह समस्या गर्भावस्था के दौरान हार्मोन के घटने बढ़ने के कारण हो सकती है। तीन, हल्का रक्तस्राव। जब भ्रूण पहली बार गर्भाशय में जाता है तो यह रक्त वाहिकाओं को बाधित करता है और रक्तस्राव का कारण बनता है, जिसे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के नाम से जाना जाता है। इस हल्के रक्तस्राव को अक्सर भूलवश पीरियड्स की शुरुआत मान लिया जाता है, लेकिन आमतौर पर पीरियड्स के खून का रंग थोड़ा अलग होता है। यह फर्टिलाइजेशन के 10 से 14 दिन बाद हो सकता है। डॉक्टर के अनुसार यह गर्भावस्था के शुरुआती संकेत के रूप में जाना जा सकता है, हालांकि यह सभी महिलाओं को नहीं होता है। चार, थकान महसूस होना। गर्भावस्था के शुरुआती लक्षणों में थकान महसूस होना भी बहुत सामान्य होता है। प्रारंभिक गर्भावस्था के दौरान हार्मोन प्रोजेस्टेरोन का स्तर बढ़ जाता है, जिससे आप थकान अनुभव कर सकती हैं, जिससे आपको अधिक नींद भी आ सकती है। पाँच, मॉर्निंग सिकनेस। मॉर्निंग सिकनेस को भी प्रेगनेंसी के मुख्य लक्षणों में से एक माना जाता है, जो दिन या रात किसी भी समय हो सकती है। अक्सर आपके गर्भवती होने के एक महीने बाद यह लक्षण दिखाई देना शुरू होता है। हालांकि कुछ महिलाओं में यह कुछ पहले भी शुरू हो सकता है, क्योंकि प्रत्येक महिला के लक्षण भिन्न-भिन्न हो सकते हैं। छह, ब्रेस्ट और निप्पल्स में दर्द होना और निप्पल्स का रंग परिवर्तन। गर्भावस्था के शुरुआती दिनों में हार्मोनल परिवर्तन के कारण आपके ब्रेस्ट या स्तनों में आप संवेदनशीलता और निप्पल्स में दर्द महसूस कर सकती हैं। कुछ महिलाओं में निप्पल्स में संवेदनशीलता के साथ साथ ब्रेस्ट में दर्द भी अनुभव किया जा सकता है। यह असुविधा कुछ हफ्तों के बाद कम होने लगती है, क्योंकि समय के साथ आपका शरीर हार्मोनल परिवर्तनों को अपने में समायोजित कर लेता है। इसके अलावा आपके निप्पल्स का रंग भी भूरे से काले रंग में परिवर्तित होने लगता है।
सात, मूड स्विंग होना। गर्भावस्था के शुरुआती लक्षणों में मूड में उतर चढ़ाव आना भी अहम भूमिका निभाता है। प्रेगनेंसी के बाद एक महिला बिना कारण हंसना, रोना और असामान्य रूप से भावनात्मक व्यवहार का अनुभव करती है, ऐसा उसके शरीर में हार्मोन के कारण होता है। यह लक्षण अक्सर सभी महिलाओं में उनकी गर्भावस्था के समय काफी आम हैं। आठ, सिर दर्द। प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में आप सिर दर्द का अनुभव कर सकती हैं, जो गर्भावस्था के शुरुआती दिनों में शरीर में बढ़ते रक्त परिसंचरण और निश्चित रूप से बढ़ते हार्मोन के स्तर के कारण हो सकता है। बहुत बार तेज सिर दर्द के साथ आप अत्यधिक थकान का भी अनुभव कर सकती हैं। नौ, बार बार टॉयलेट जाना। बार बार टॉयलेट जाना भी प्रेगनेंसी के मुख्य लक्षणों में जाना जाता है। यदि आप अपनी ओवुलेशन प्रक्रिया के बाद गर्भधारण कर लेती हैं तो आप एक दिन में सामान्य से अधिक बार पेशाब के लिए जा सकती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्भावस्था के दौरान आपके शरीर में रक्त की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे आपकी किडनी अधिक मात्रा में तरल पदार्थ निकालने लगती है, जो है जो पेशाब की सहायता से बाहर निकलता है। दस, खाने की इच्छा में बदलाव। गर्भधारण के बाद एक खास लक्षण होता है जो अधिकतर सभी महिलाएं अनुभव अवश्य करती हैं, वह है आपके स्वाद में परिवर्तन। कभी किसी भोजन को खाने की बहुत इच्छा होना या मनपसंद भोजन से चिड़न होना। नई गर्भवती महिलाओं में अक्सर भोजन की गड़बड़ी विकसित होती है। प्रेगनेंसी से पहले उनके पसंद किए जाने वाले व्यंजन इस दौरान पसंद नहीं आते। इसके अलावा आपको किसी खास भोजन को खाने का मन बार-बार हो सकता है। इसे गर्भावस्था में भोजन की क्रेविंग के रूप में जाना जाता है। ग्यारह, पाचन संबंधी समस्याएं जैसे ब्लोटिंग, कब्ज की शिकायत। गर्भधारण करने के बाद आपकी पाचन क्रिया थोड़ी कमजोर पड़ सकती है, जिस कारण आप कुछ पाचन संबंधी समस्याओं जैसे पेट फूलना, कब्ज, उल्टी आना इत्यादि सामना कर सकती हैं। ये सभी समस्याएं भी प्रेगनेंसी के शुरुआती लक्षणों के रूप में जानी जाती हैं। गर्भावस्था के दौरान पाचन क्रिया धीमी होने के कारण भोजन पाचन तंत्र में सामान्य से अधिक लंबे समय तक रहता है, जिस कारण कई गर्भवती महिलाओं को अपनी गर्भावस्था में गैस या ब्लोटिंग की समस्या काफी पहले अनुभव होने लगती है। इसके अलावा कब्ज की शिकायत भी काफी आम है। प्रोजेस्टेरोन का उच्च स्तर न केवल पाचन प्रक्रिया को धीमा करके गैस और ब्लोटिंग का कारण बनता है, साथ ही ये पाचन तंत्र की विभिन्न मांसपेशियों को भी धीमा कर देते हैं, जिस कारण कब्ज की समस्या भी उत्पन्न हो जाती है। यदि आप उपरोक्त दिए सभी लक्षण महसूस कर रहे हैं तो आप गर्भवती हो सकती हैं, किंतु कुछ भी स्पष्ट करने से पहले प्रेगनेंसी टेस्ट अवश्य कराएं या तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह।